आपके चेहरे पे छोटे छोटे दाग हैं, उसको आपको ठीक करना है। अगर ये सब समस्या आपके साथ है तो आप सही वीडियो पर क्लिक किए हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, तो आप लोग वीडियो पर बने रहिए। एक दो मिनट देखेंगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, इससे अच्छा कि आप वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। मुझे पता है कि जिनको ये समस्या है वो वीडियो पूरा देखेंगे, तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो आप लोग पूरा देखिए, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। चेहरे के दाग धब्बे को ठीक करने के लिए आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा शेयर कर रही हूँ। और मैं लास्ट में ये भी बताऊंगी कि अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं तो आपको क्या नहीं खाना चाहिए। आज मैं तीन ही चीज का यूज करके एक बहुत ही जबरदस्त फेस पैक बनाने वाली हूँ। आपके फेस पे इतना बढ़िया रिजल्ट देगा कि आप खुश हो जाएंगे। टमाटर में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो चेहरे के दाग धब्बे को ठीक करता है और स्किन पे ग्लो भी लाता है। उसके बाद मैं ले रही हूँ कॉफ़ी। कॉफ़ी में क्लोरोजन एसिड पाया जाता है और साथ में कैफीन की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है, जो हमारे स्किन को लाइट ब्राइट वाइट और स्किन को टाइट भी करता है। उसके बाद मैं शुगर का यूज करूंगी, तो शुगर तो ऐसे खाने में नुकसान करता है, लेकिन ये हमारे स्किन के लिए इतना फायदेमंद है। अगर शुगर आप स्किन पर यूज करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो आधा कटा हुआ टमाटर था उसको मैं कॉफी में पहले डुबोई हूँ, उसके बाद से जो शुगर का पाउडर था उसमें डुबो करके इन दोनों को मिक्स कर ले रही हूँ। उसके बाद से उंगली से हल्के हल्के इसे दबा दूंगी, ताकि जो शुगर और कॉफी का पाउडर है वो अंदर जाके जो उसका टमाटर का रस है उसमें मिक्स हो जाए। तो मैं हाथ हल्के हाथ से इसे दबा दूंगी। उसके बाद से दबाने के बाद चलिए मैं दिखाती हूँ कि इसको यूज कैसे करना है। इस रेमेडी को लगाने के लिए आपका फेस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। मेरे फेस पे अभी कोई मेकअप नहीं है, मैं फेस धुल कर ही बैठी हूँ, मेरे फेस पे अभी कोई मेकअप नहीं है। तो जो मैं कटा हुआ टमाटर था जिस पे कॉफी और शुगर लगा हुआ था, उसी को मैं लेकर अपने पूरे फेस पे बिल्कुल सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। हल्के हल्के हाथ से मसाज करना है। जिस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से मसाज करना है। पूरे फेस पे लगाकर इसे हमें 15 से 20 मिनट के लिए हल्के हाथ से मसाज करनी है। दोस्तों, खूबसूरत चेहरा हम सभी को अच्छा लगता है। हम सभी चाहते हैं कि हमारा चेहरा चमकता दमकता सुंदर सा हो, परंतु हमारे स्किन में कुछ ऐसी समस्या हो जाती है कि स्किन पे दाग धब्बे होने लगते हैं, स्किन पे झाइयाँ देखने को मिलती है, टाइम से पहले रिंकल्स देखने को मिलते हैं। जब हम अपने स्किन की केयर करना छोड़ देते हैं तो बहुत सारी समस्या हमारे स्किन पे देखने को मिलती है, चाहे पिंपल्स के निशान हो, झाइयाँ हो। जो रेमेडी आप लोग के साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ, चेहरे के दाग धब्बे को दूर करेगा, आपके चेहरे पर एक अलग ही निखार लेके आएगा और आपके स्किन को टाइट भी करेगा। जब हम अपने चेहरे पर टमाटर और कॉफी का फेस पैक लगाते हैं तो स्किन में बहुत ही अच्छा निखार आता है। चेहरे को गोरा और सुंदर बनाने के लिए हम तरह तरह का ब्यूटी प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो हमारे स्किन पे बैड रिजल्ट देता है, हमारे स्किन को खराब करता है। जब आप टमाटर को इस तरह से यूज करेंगे तो आपके चेहरे पे जो छोटे छोटे दाग धब्बे हैं वो लाइट होने लगेगा।
अगर आपके चेहरे पर ब्लैकेट की समस्या है, ओपन पोर्स की समस्या है तो टमाटर उसमें भी काम करता है। तो अगर आप टमाटर का सही तरीके से यूज करते हैं तो आपके स्किन पे कोई भी समस्या आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि जो मैं टमाटर लेकर मसाज कर रही थी तो हल्का हल्का चू रहा था, तो मैं नीचे प्लेट लगा ली थी। तो नीचे मैं प्लेट लगा ली थी, उसमें जो चू रहा था उसी में टमाटर में लगा लगा कर मैं पूरे अपने फेस पे करीब 10 मिनट हो गया मसाज करते हुए, लेकिन मैं 5-6 मिनट और मसाज करूंगी। मैं वीडियो में आप लोग से पूछती हूँ कि आप लोग को किस टॉपिक पर वीडियो देखना है, लेकिन आप लोग मेरा वीडियो पूरा नहीं देखते हैं। तो प्लीज़ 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 वीडियो आप लोग पूरा देखा करिए। आप लोग आदेश भी करिए, मैं उसी टाइप का वीडियो लेकर आऊँगी। आप लोग का आदेश का पालन करना मेरा फर्ज है। तो प्लीज़ आप लोग को जो भी समस्या है अपने स्किन से लेकर अपने हेयर से लेकर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मैं उसी टाइप का वीडियो लेकर आऊंगी। कॉफी और टमाटर का जो फेस पैक होता है वो हमारे फेस पर इंस्टेंट ग्लो देता है, इंस्टेंट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप इस तरह से यूज करते हैं, अगर आप इसमें थोड़ा सा शहद का यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। शहद अगर यूज करेंगे तो और अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो मैं यहाँ पे शहद आज नहीं ली हूँ, आज केवल चीनी और कॉफ़ी का ही मैं फेस पैक बनाकर टमाटर के साथ यूज कर रही हूँ। ये भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इसको यूज करते हैं तो आपके फेस पर इंस्टेंट ग्लो आपको देखने को मिलेगा। हमारे ब्यूटी को निखारने के लिए टमाटर का एक अलग ही स्थान मिला है। तो आप लोग जितना हो सके इस समय मार्केट में जो देसी टमाटर आता है, देसी टमाटर हमारे स्किन के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो अगर आप देसी टमाटर का यूज करते हैं तो बहुत आपके स्किन पे जो हल्के फुल्के दाग हो रहे हैं वो सब ठीक हो जाएंगे। हम सभी औरतों की चाहत होती है कि हमारे स्किन पे कोई भी समस्या ना हो, लेकिन जब हम स्किन की केयर करना छोड़ देते हैं, आलस लगता है। ज़्यादातर लोग आलसी होते हैं, अपने स्किन की केयर नहीं करते हैं, लेकिन स्किन की केयर करना चाहिए। मसाज करते हुए मुझे 15 से 20 मिनट हो गया था। अब मैं अपने पूरे फेस को धुल करके आप लोग से मिलती हूँ। तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि कितना मेरे फेस पे निखार आया है। तो मैं फेस धुल करके आप लोग से मिलती हूँ। फेस धुल करके मैं आ गई हूँ और आप लोग मेरे फेस पे निखार देख सकते हैं। 15 से 20 मिनट के मसाज में ही मेरा जो स्किन है एक से दो शेड लाइट हो गया है। आप लोग खुद देख सकते हैं कि अभी पानी ऐसे लगा हुआ है मेरे फेस पे, बिल्कुल एक अलग ही निखार मुझे देखने को मिला है। और जो मेरा स्किन है एकदम बच्चों की स्किन जैसे होती है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अगर आप इसको यूज करते हैं तो आपको खुद पता चलेगा कि स्किन पे क्या रिजल्ट दे रहा है। और मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ कि कभी भी अपने फेस को आप रगड़ करके मत पोछिए। रगड़ करके पोछेंगे तो टाइम से पहले आपको रिंकल्स देखने को मिलेगा। तो याद भी दिलाती हूँ कि प्लीज फेस को हल्के हल्के हाथ से टाइपिंग करिए, जिस तरह से मैं कर रही हूँ आप लोग देख सकते हैं।
तो आपको रिंकल्स की समस्या नहीं होगी। ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन थोड़ा सा आप लोग को याद दिलाना पड़ता है। तो मैं अपने फेस पे टोनर का यूज़ कर रही हूँ, जो मैं डाबर का गुलाब जल यूज़ कर रही हूँ। पूरे फेस पे मैं लगा लूँगी। लगाने के बाद मैं हल्के हल्के हाथ से टाइपिंग करूँगी। अभी आप लोग को दिखाऊँगी कि टाइपिंग कैसे किया जाता है, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। उसी तरह अगर टाइपिंग करते हैं तो आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा आपको निखार देखने को मिलेगा। आप लोग देख सकते हैं कि टाइपिंग कैसे होता है। बिल जो फिंगर होता है उसका आगे वाला जो हिस्सा होता है उसी से आपको हल्के हाथ से टाइपिंग करना है। टाइपिंग करने से क्या होता है कि जो हमारे स्किन पे छोटे छोटे रोम छिद्र होते हैं उसके द्वारा जो भी हम अपने फेस पे यूज करते हैं उसके द्वारा वो अंदर जाता है तो फेस पे एक अलग ही निखार आता है। तो टाइपिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप लोग भी टाइपिंग करके ज़रूर अपने फेस को निखारिए। अगर आप लोग को मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो आप लोग अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर सकते हैं। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो प्लीज़ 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 आप लोग मेरा हेल्प करिए। आप लोग मेरा वीडियो पूरा वॉच किया करिए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।